आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही बेहतरीन PLAN शेयर करने वाला हूँ, जिसको हमने डुप्लेक्स डिज़ाइन किया है। इसमें आपको डबल फ्लोर की प्लानिंग हम आपको दिखाने वाले हैं, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखें। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी लोगों को हेल्प मिलने वाली है। इस प्लॉट के साइज़ की बात करें तो 30 बाई 40 है। इसमें एक्स्ट्रा प्लॉट बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है हमने। इस वीडियो में जो डिटेल होगी वो होगा 2D plan, 3D plan, column placement, plus इसकी पूरी Costing कितनी होगी विदाउट फर्नीचर, वो सारे हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। प्लस इसके साइजेस के बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहें। तो चलिए फटाफट से हम इसकी 3D plan की डिटेलिंग देख लेते हैं एक बार कि कहाँ पे हमने क्या-क्या मटेरियल यूज़ किया है। एंट्री से हम शुरू करेंगे। यहाँ पे हमें एंट्री मिल जाती है एक स्टैंडर्ड साइज़ के, जिससे कि कार आराम से अंदर जा सकती है और बाहर भी आ सकती है। जो नॉर्मली हम साइज़ रखते हैं 9 से लेकर 10 फुट के बीच में रखते हैं गेट का, और ये गेट जो है दोनों साइड ओपनेबल होंगे, यानी कि दोनों साइड खुल सकेंगे, अंदर भी और बाहर भी। और गेट को हाईलाइट करने के लिए हमने दो छोटे-छोटे यहाँ पे पिलर्स डाले हैं। आप यहाँ पे पिलर्स के ऊपर लाइट का प्रोविज़न भी ले सकते हैं। प्लस यहाँ पे देखने वाली चीज़ है कि रोड से पार्किंग का लेवल थोड़ा सा ऊंचा है, तो ऊंचाई पे चढ़ने के लिए हमने रैंप डाला हुआ है। और ये ऊंचाई आप रोड से मिनिमम और मैक्सिमम जो है 1.5 फुट से 2 फुट तक रख सकते हैं। उसके बाद जो है हमारा आता है पार्किंग एरिया। इस पार्किंग एरिया में हमने टाइलिंग अलग की हुई है। ये पेविंग टाइल्स होती हैं और ये रफ में आती है। ये स्लिपरी बहुत ही कम होती है, तो आप इस तरीके का टाइल यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे आप कोई भी एक हैचबैक कार आराम से लगा सकते हैं, जिसका साइज़ मिनिमम 12-13 फुट लेंथ हो। पार्किंग से हम 3 स्टेप चढ़ने के बाद जो है ग्राउंड लेवल पे पहुँचते हैं। 1 2 3 स्टेप चढ़ने के बाद ये हमारा ग्राउंड लेवल है। उसके बाद हमारी आती है सेकेंड एंट्री। ये हमारा घर का गेट है, डोर मान लीजिए। अगर सिंगल पल्ले का डोर रखते हैं तो कम से कम 3 फुट 9 इंच या फिर 4 फुट चौड़ा रखेंगे। अगर डबल गेट, डबल डोर आपको रखना है, डबल पल्ला, तो यहाँ पे आपको कम से कम 5 फुट का साइज़ देना होगा। यहाँ से एंट्री करते ही हमारा यहाँ पे ड्राइंग रूम एरिया आता है। तो ड्राइंग रूम में हमने यहाँ पे वुडन फ्लोरिंग डाली हुई है। प्लस आप देखिए वॉल पे हमने टेक्सचर पेंट का यूज़ किया है येलो कलर का। और यहीं पे आपकी सीढ़ी की अरेंजमेंट है। यहाँ से आपकी सीढ़ी अप हो रही है और यहाँ पे जाके फर्स्ट फ्लोर पे लैंड कर जाती है।
और सीढ़ी के नीचे हमारा एलसीडी पैनल आएगा। आप जिस तरीके से इसको डिज़ाइन करना चाहें कर सकते हैं। सीढ़ी के नीचे नॉर्मली आप सीटिंग भी अरेंज कर सकते हैं। वो आपके ऊपर है कि आप इंटीरियर कैसे एडजस्ट करते हैं। अभी हमने आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाया है सोफ़ा सीटिंग। सोफ़ा सीटिंग आपकी कुछ इस तरीके से है, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। प्लस ड्राइंग रूम में आपको तीन विंडो मिल जाता है। और सीढ़ी में हमने जो हमारे यहाँ पे है दो वाइंडर दिए हैं यहाँ पे और दो वाइंडर यहाँ पे, तो ये कंप्लीट आपकी यहाँ तक आने के बाद ये सीढ़ी जो है फर्स्ट फ्लोर पे लैंड कर जाती है। ये सारी डिटेल मैं आपको 2D में दिखाने वाला हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे सिक्स सीटर डाइनिंग टेबल आपको मिल जाता है। यहाँ पे छः लोग आराम से बैठ के खाना खा सकते हैं। और यहाँ पे बगल में जो है आपको एक कॉमन बाथरूम मिल जाता है। यहाँ पे आपका डब्ल्यूसी और नहाने का भी आप यहाँ पे अरेंज कर सकते हैं। प्लस वॉश बेसिन आपको जहाँ देना है आप उस तरीके अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हैं इसको। और इसकी वेंटिलेशन के लिए हमने यहाँ पे छोटा सा शाफ्ट प्रपोज किया है। उसके बाद जो है आप देखिए कि यहाँ पे हमने किचन की अरेंजमेंट की हुई है। किचन आपका एल शेप में काउंटर है पूरा, यहाँ पे हॉब है और यहाँ पे आपका सिंक है। और ये ग्रेनाइट टॉप काउंटर है इसका, नीचे हमने मार्बल फ्लोरिंग डाली हुई है। और ये जो किचन के कोने में आपका यहाँ पे रेफ्रिजरेटर आ जाता है। काफ़ी अच्छी जगह है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम इस बेडरूम की। यहाँ पे बेड की पोजीशन आप कुछ इस तरीके से रख सकते हैं। एलसीडी आपको यहाँ पे मिल जाती है। और ये वेंटिलेशन विंडो है जो कि आपका ये पार्किंग वाले एरिया से कनेक्टेड है। और इसमें आपको देखिए, इसमें अब दो चीज़ें हैं। अगर आपको पूरी अलमारी रखनी है तो आप इस वॉल पे पूरी अलमारी रख सकते हैं, अदरवाइज़ आप यहाँ पे बाथरूम को अटैच कर सकते हैं। और यहाँ पे भी आपको ड्रेसिंग एरिया मिल जाता है, वॉक इन क्लोजेट, और ये आपका सेपरेट बाथरूम मिल जाता है। उसके बाद ये हमारा आता है बेडरूम टू। तो बेडरूम टू में बेड की पोजीशन इस तरीके से है और यहाँ पे आपको अलमारी मिल जाती है और सामने एलसीडी, और पीछे हमने तीन या चार फुट चौड़ा यहाँ पे ओटीएस छोड़ा हुआ है जिससे कि इस रूम को वेंटिलेशन मिल सके। और इस रूम में और इस रूम में हमने फ्लोरिंग जो है वुडन यूज़ किया हुआ है और बैक वाले वॉल पे वॉलपेपर और जो साइड वाली वॉल्स हैं उस पर हमने ब्लू सियान कलर का जो है टेक्सचर पेंट यूज़ किया हुआ है। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमने जो लॉबी वाला एरिया है वहाँ पे डिफरेंट टाइप का ये लीफ टाइप के जो है वॉलपेपर्स यूज़ किए हैं। तो आप इस तरीके से अलग अलग टाइप के वॉलपेपर्स या फिर कलर करके अपने घर का लुक सही कर सकते हैं। ये हमारा प्लॉट का एक बेसिक लेआउट प्लान है। यहाँ पे आपको प्लॉट का एग्जैक्ट साइज़ लोकेशन पता चलता है। तो चलिए फटाफट से हम इसके साइजेस देख लेते हैं। इसकी जो चौड़ाई है वो 30 फुट है और इसकी लंबाई 40 फुट है। इससे एक्स्ट्रा हमने बिल्कुल भी नहीं लिया हुआ है इसमें। वो सारी चीज़ें आगे आपको क्लियर हो जाएँगी। इसका जो स्क्वायर फीट एरिया बनता है वो आपका 1200 स्क्वायर फीट बनता है और इसमें हमने डुप्लेक्स डिज़ाइन किया है। दो फ्लोर का प्लान है ये। अगर आपको डुप्लेक्स रखना है तब भी ठीक है और नहीं रखना है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस डिज़ाइन को आप किसी भी डायरेक्शन में बना सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि ये प्लान वास्तु के हिसाब से बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए इसमें वास्तु एस्पेक्ट ना करें। और इस प्लान को हमने डिज़ाइन किया है फुली वेंटिलेशन के हिसाब से। तो किस तरीके से डिज़ाइन किया है आगे हम आपको बताने वाले हैं। ये हमारा ग्राउंड फ्लोर का 2D plan है और हमने कुछ इस तरीके से इसको डिज़ाइन किया है। तो चलिए फटाफट से हम इसके साइजेस देख लेते हैं। सबसे पहले हम ओवरऑल साइज़ की बात करें तो ओवरऑल साइज़ इसकी लंबाई देख लीजिए 40 फुट है और इसकी चौड़ाई इसकी चौड़ाई 30 फुट है। अब हम बात करेंगे इसकी कार पार्किंग एरिया की। तो सबसे पहले हम एंट्री देखेंगे। एंट्री हमें यहाँ पे 10 फुट की मिल जाती है। उसके बाद हमारा आता है पार्किंग एरिया, पूरा ये पार्किंग स्पेस है। यहाँ पे इसका जो साइज़ है 11 फुट 6 इंच इसकी चौड़ाई है और इसकी लंबाई की अगर मैं बात करूँ तो ये 16 फुट डेढ़ इंच है। यहाँ पे नॉर्मली हमने हैचबैक कार की अरेंजमेंट की है, वो इसलिए क्योंकि ये हमारी जो है एंट्री ये स्टेप अप हो रही है। अगर हमें बड़ी गाड़ी रखनी है तो हमें स्टेप अप जो है यहाँ पे दो स्टेप कम करने होंगे, तब हम यहाँ पे कोई भी एक बड़ी बड़ी मतलब मिड साइज़ की सीडान यहाँ पे रख सकते हैं, यानी कि चौदह पंद्रह फुट लेंथ वाली कोई भी गाड़ी यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं आपको, हैचबैक और सीडान के भी। उसके बाद जो है हमारी यहाँ पे जो गेट की, गेट का जो साइज़ हमने अभी रखा है साढ़े तीन फुट, नॉर्मली जैसा मैंने बताया कि आप चार फुट रख सकते हैं, पाँच फुट भी रख सकते हैं, तो उस हिसाब से आप इसको अरेंज कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे जो हमने छोड़ा हुआ है वो तीन फुट नौ इंच स्पेस छोड़ा है। अब हम यहाँ से एंट्री करके अपने ड्राइंग रूम हॉल एरिया में आते हैं। तो हॉल का पूरा ही एरिया हमने यूज़ किया हुआ है, सत्रह फुट इसकी पूरी चौड़ाई है और इसकी लंबाई की अगर मैं बात करूं तो लंबाई आपका पंद्रह फुट दो इंच है और ये एक बहुत बड़ा साइज़ है अपने आप में। यहीं से आपकी सीढ़ी जो है फर्स्ट फ्लोर के लिए जा रही है। इस यहाँ पे हमने स्टेप जो दिए हैं टोटल अट्ठारह दिए हैं, अट्ठारह पे हम इसको फर्स्ट फ्लोर पे चढ़ा देते हैं। इसकी चौड़ाई आप देख लीजिए एक बार, चौड़ाई तीन फुट है, ट्रेड का साइज़ दस इंच है। उस हिसाब से आप नॉर्मली इसकी हाइट ग्यारह फुट रख सकते हैं। अगर आपको बारह फुट हाइट रखनी है तो दो स्टेप आपको जैसे हमने यहाँ पे दिए हुए एक्स्ट्रा, दो स्टेप आपको इधर भी देने होंगे, तब जाके आप यहाँ पे इस ग्राउंड इस फ्लोर की हाइट जो है बारह फुट रख सकेंगे।
अब यहाँ पे डुप्लेक्स बनाने के लिए हमने दो ऑप्शन दिए हैं कटआउट के, कि आप या तो यहाँ पे सीढ़ी के पास एक कटआउट रख सकते हैं जिसका साइज़ आप देख लीजिए चार फुट इसकी चौड़ाई बनेगी और नौ फुट दो इंच इसकी लंबाई बनेगी। तो इस तरीके से एक कटआउट आपको ये मिल जाता है और दूसरा कटआउट आपको यहाँ पे डाइनिंग के ऊपर मिल जाता है। तो दोनों में से कोई एक कटआउट आप रख सकते हैं, आठ बाई सॉरी आठ फुट चार इंच बाई आठ फुट का आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो इस हिसाब से दोनों कटआउट में से कोई एक रख सकते हैं। अगर आपको डुप्लेक्स नहीं बनाना, कटआउट नहीं देना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कॉमन बाथरूम है। कॉमन बाथरूम का साइज़ हमने लिया है चार फुट आठ इंच चौड़ा है और पूरी जो लंबाई है इसकी सात फुट सात इंच की है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है। यहाँ पे आप कॉमन बाथरूम का अरेंजमेंट कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे एक छोटा सा शाफ्ट हमने प्रपोज किया हुआ है, जिससे कि इसकी पाइपिंग और इसकी वेंटिलेशन हो जाएगी इससे, क्योंकि सेम आपका फर्स्ट फ्लोर पे भी यहाँ पे बाथरूम आने वाला है तो इसकी पाइपिंग यहीं से होके जाएगी। उसके बाद हम देखते हैं कि हमारा जो डाइनिंग एरिया है टोटल कितना है। तो डाइनिंग एरिया टोटल चौड़ाई है बारह फुट चार इंच और लंबाई जैसा कि आप देख रहे हैं ये आठ फुट है टोटल। उसके बाद बात करते हैं हम किचन की, तो किचन का साइज़ काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे सात फुट इसकी चौड़ाई है और नौ फुट इसकी लंबाई है। काउंटर का जो साइज़ होता है मिनिमम दो फुट होता है। दो फुट से ज़्यादा भी लोग रखते हैं और दो फुट से कम भी रखते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आपको कितना रखना है, आप उस हिसाब से अरेंज कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे आपको कुकटॉप मिल जाता है, यहाँ पे आपको सिंक मिलता है और यहाँ पे आपको फ्रिज रखने की स्पेस मिल जाती है। और ये जो ओपनिंग है ये ओपन रहेगा और यहाँ पे आप नॉर्मली आर्क डिज़ाइन कर सकते हैं, आर्च बना सकते हैं। प्लस इसकी वेंटिलेशन यहाँ पे सामने हुई विंडो से हो रही है। अगर यहाँ पे आपको विंडो नहीं देना तो आप विंडो को इधर शिफ्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं बेडरूम टू की। तो बेडरूम टू का साइज़ एक बार आप देख लीजिए। बेडरूम टू का साइज़ जो है दस फुट चौड़ा है और लंबाई बारह फुट है। और पीछे जो हमने ओटीएस छोड़ा हुआ है ओपन टू स्काई लाइट और वेंटिलेशन के लिए, इसकी लंबाई जो है तीन फुट है और चौड़ाई आपको यहाँ पे दस फुट साढ़े चार इंच मिल जाती है। यहाँ पे आपको एक विंडो और एक पीछे जाने के लिए डोर का ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं बेडरूम वन का। तो बेडरूम वन, जैसे मैंने थ्री में बोला कि ये किड्स बेडरूम नहीं है, ये मास्टर बेडरूम आप बना सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा उससे बड़ा साइज़ है।
ये तेरह बाई दस फुट नौ इंच का इसका साइज़ है और इस बेडरूम से बाथरूम अटैच है, प्लस इसके साथ वॉक इन क्लोजेट मिल जाता है। बाथरूम के साइज़ की बात करें तो यहाँ पे बाथरूम की जो चौड़ाई है वो है सात फुट और इसकी लंबाई देख लीजिए चार फुट है लंबाई, और ड्रेस की जो लंबाई है वो भी चार फुट तीन इंच है। तो ये है रहा इसका पूरा साइज़। इसके बाद हम बात करेंगे फर्स्ट फ्लोर की कि फर्स्ट फ्लोर पे क्या-क्या फैसिलिटीज़ हमें मिल रही है। ये हमारा फर्स्ट फ्लोर का लेआउट प्लान है और यहाँ पे क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं वो सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर हमें DUPLEX PLAN बनाना है तो हमें क्या करना होगा। DUPLEX PLAN बनाने के लिए हमें नॉर्मली जो है सीढ़ी अंदर से देना होता है, पहला इंपॉर्टेंट चीज़। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कटआउट। जो कटआउट के लिए मैंने आपको दो ऑप्शन बताए, वो दोनों आप कोई एक उसमें से रख सकते हैं। तो उस कंडीशन में आपको जो ग्राउंड फ्लोर का आपका जो प्लान है, आपको सेम डिज़ाइन आपको फर्स्ट फ्लोर पे लाना होगा। यानी कि जो भी आपकी ग्राउंड फ्लोर की रिक्वायरमेंट है, दो बेडरूम के हिसाब से जो बना है, वो पूरा डिज़ाइन आप एज it is copy कर सकते हैं फर्स्ट फ्लोर पे, तभी आपका डुप्लेक्स बन पाएगा। अब हम बात करते हैं कि अगर हमें डुप्लेक्स नहीं चाहिए तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है। तो उस कंडीशन में प्लस अगर आपको तीन रूम की रिक्वायरमेंट है फर्स्ट फ्लोर पे, तो उस कंडीशन में भी हम एक बार देख लेते हैं। तो उसके लिए आपके सामने ये प्लान है। जो भी हमारा ये ड्राइंग रूम एरिया है वहाँ पे हमने एक रूम एक्स्ट्रा ऐड कर दिया है, यहाँ पे आप रूम बना सकते हैं। प्लस ये पूरा स्पेस जो है सीढ़ी में आने जाने में ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं अपने डाइनिंग एरिया की, तो आपको यहाँ पे डाइनिंग एरिया पूरा मिल रहा है और यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा चीज़ मिल रही है बालकनी। जो भी आप पोर्च बना बनाएँगे यहाँ पे, छज्जा या फिर छत डालेंगे जितना भी बड़ा, अभी मैंने ये छोटा सा दिखाया हुआ है, आप चाहे तो पूरा भी कवर कर सकते हैं। तो ये एज है आपको बालकनी यहाँ पे मिल जाएगी। उसके बाद बाकी सारी चीज़ें जो है as per ground floor same है। यहाँ पे आपको कॉमन बाथरूम मिल रहा है, प्लस ऑलरेडी दो बेडरूम आपको मिल रहा है, यहाँ पे ड्रेस और बाथरूम मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपकी सेम है। ये हमारा Column Placement PLAN है और यहाँ पे हमने बहुत ही बेसिक तरीके से कॉलम की मार्किंग की हुई है। कॉलम डिटेल जानने से पहले मैं आपको यहाँ पे इसकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि अगर हम दो फ्लोर का ये डुप्लेक्स बनाते हैं, घर बनवाते हैं इसका, तो हमें कितना खर्चा पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ग्राउंड फ्लोर पे आपको कम से कम पंद्रह लाख का खर्च आएगा, जिसमें फिनिशिंग तक सारी चीज़ें यूज़, यूज़ होंगी, जैसे कि आपका इलेक्ट्रिकल, प्लम्बिंग, प्लस वॉल पे पेंट, वॉलपेपर, फ्लोर टाइल्स, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड हैं। ये फिनिशिंग वाली सारी मटेरियल्स हैं। और जो हमारी फर्नीचर है इसमें इंक्लूड नहीं है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें।
और हम बात करते हैं फ़र्स्ट फ्लोर की तो फ़र्स्ट फ्लोर पे आपको कम से कम लगने वाला है बारह लाख। तो अगर आपके पास इतना बजट है तो आप इसका कंस्ट्रक्शन करवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी लोगों को हेल्प मिलने वाली है, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।